परिचाय जब हम किसी वस्तु को धर्ती से उपर उठाते हैं तथा उसे छोड़ते हैं तो वस्तु पर एक बल लगता है जिसके कारण वा प्रित्वी की तरफ गिरती है वस्तु तथा प्रित्वी के बीच लगने वाले आकर्शन बल के कारण उत्पन्य होए बल को गृत्वी बल कहते हैं चित्र के अनुसार उपर की ओर फेंकी गई गेंद गृत्वा कर्शन खिचाव अथवा गृत्वी बल के कारण नीचे की तरफ गिरती है अलग-अलग स्थानों पर किसी वस्तु के भार में बदलाव का कारण भी गृत्वा कर्शन ही है गृत्वी घटना का अध्ययन करके इसे भली भाती समझा जा सकता है उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे गृत्वी बल को परिभाशित करना गृत्वा कर्शन के सार्वत्रिक नियम को परिभाशित करना मुक्त पतन के अर्थ को समझना भार और द्रवेमान के मध्य भेद ग्यात करना प्रणोध तथा दाप को समझना आर्कमिडीज के सिध्धांत को समझना गृत्विय बल गृत्वा कर्शन खिचाव हर वस्तु को नीचे की तरफ पृत्वी की ओर खींशता है गृत्विय बल वह बल जिसके द्वारा दो वस्तुएं एक दूसरे को आकरशित करती हैं उसे गृत्विय बल कहते हैं यहां तक कि अगर दोनों वस्तुएं एक दूसरे से जोड़ी हुई ना हो तब भी गृत्विय बल कारे करता है अभी केंद्र बल पृत्वि केंद्र की तरफ लगने वाला वह बल जिसके कारण कोई वस्तु वृत्तिय पत पर घूमती है अभी केंद्र बल कहलाता है सूरे तथा पृत्वि के बीच लगने वाला गृत्विय बल पृत्वि को सूरे के चारों तरफ एक समान वृत्तिय गती में रखता है यह एक अभी केंद्र बल है जो सूरे तथा पृत्वि के बीच में कारे करता है गृत्वा कर्शन का सार्वत्रिक नियम विश्व का प्रतेक पिंड, प्रतेक अन्य पिंड को एक बल से आकरशित करता है, जो दूनों पिंडों के द्रवेमानों के गुड़न फल के समानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के विर्द क्रमानुपाती होता है, जहां जी एक आनुपातिकता स्थरांख है और इसे सार्वत्रिक गुरुत्विये स्थरांख कहते हैं, एसाई एक मात्रक न्यूटन है, गुरुत्वा कर्शन के सार्वत्रिक नियम को न्यूटन के गुरुत्वा कर्शन के नियम से भी जाना जाता है, गुरुत्विये स्थरांग का मान एवं मात्रक गुरुत्वा कर्शन बल की अभिवेंजना को व्यवस्थित करने पर हम पाते हैं G बराबर F गुणे R की घात 2 बटे M1 गुणे M2 इसका SI मात्रक NWM प्रतिवर्ग किलोग्राम अथवा NWM प्रतिवर्ग किलोग्राम है गुरुत्विये स्थरांग G दो एकांग द्रवेमान की वस्थिवों जो की एक दूसरे से दूरी पर रखी हुई हैं उस पर लगने वाले गुरुत्विये बल के बराबर होता है सार्वत्रिक गुरुत्विये स्थरांग का मान G बराबर 6.67 गुणा 10 की घात माइनस 11 न्यूटन वर्ग मीटर प्रतिवर्ग किलोग्राम है गुरुत्वा कर्शन के सार्वत्रिक नियम का महत्व चन्द्रमा द्वारा प्रित्वी की प्रेक्रमा करना समुद्र में लहरों के बनने का कारण भी पानी, सोरे और चन्द्र की गुरुत्वा कर्शन शक्ती है गुरुत्वा कर्शन बल के कारण प्रित्वी वायू मंडल को धरादल के निकट रख पाती है प्रित्वी के गुरुत्वा कर्शन बल के कारण सभी वायूवी ये वस्तुएं प्रित्वी की ओर आती या आकर्शित होती है सोरे के गुरुत्वी ये आकर्शन के कारण ग्रेह उसकी परिक्रमा करते है मुक्त पतन हमारी पृत्वी उन सभी वस्तुओं को जो की इसकी सदह के करीब होती है अपनी तरफ खींचती यानी आकर्शित करती है इसलिए जब कोई निकाय घर की छस से छोड़ा जाता है तो वह नीचे पृत्वी की तरफ गिरता है मुक्त पतित निकायों में उत्पादित त्वरण सभी निकायों के लिए समान रहता है एवं यह गिरते हुए निकाय के दरवेमान पर निर्भर नहीं करता है गृत्वी पल के कारण गृत्वी त्वरण पृत्वी के गृत्वा कर्शन खिजाओ के कारण मुक्त पतित निकायों में उत्पादित एक समान तोरण को गुरुत्विय तोरण कहते हैं गुरुत्विय तोरण का मान 9.8 मीटर प्रती वर्ग सेकेंड होता है बल बराबर द्रविमान गुणा तोरण जो की बराबर है M गुणा जी के ये समीकरण एक है गुरुत्वा कर्शन के कारण बल F पराबर M1 गुणे M2 जी बटे वर्ग आर ये समीकरण दो है समीकरण एक तथा दो से हमें प्राप्थ होगा M गुणे G बराबर M1 गुणे M2 जी वर्ग आर G बराबर G M बटे वर्ग आर जो की बराबर होगा 9.8 म प्रति वर्ग सेकंड के भार तथा द्रविमान में भेट किसी वस्तू का द्रविमान उसके आंतरिक पदार्त की मातरा होती है वस्तू का द्रविमान नियत रहता है एवं स्थान स्थान पर बदलता नहीं है इसे छोटे M से दर्शाते हैं किसी वस्तू का द्रवेमान उसके जड़त्व की माप होती है, किसी वस्तू का द्रवेमान कभी शुने नहीं हो सकता। भार, किसी वस्तू का भार वह बल है, जिससे वह प्रित्वी के केंद्र की तरफ आकर्शित होती है, किसी वस्तू का भार उस वस्तू के द्रवेमान तथा उस इस्थान के गृत्विये तौरण पर निर्भर करता है, भार का मातरक न्यूटन है, एक किलोग्राम भार वह गृत्विये बल है, जो की एक किलोग्राम द्रवेमान के किसी निकाय पर कारे रत होता है, भार नियत नहीं होता है, प्रित्वी के केंद्र पर भार शुन्ने हो सकता है, मुक्त पतन के गती के समिकरण तीन प्रकार हैं, वी बराबर यू जमा जी टी, एस बराबर यू टी जमा एक पटे दो, जी टी वर्ग, वी वर्ग बराबर यू वर्ग जमा दो जी एस, गुरुत्वा कर्शन के कारण मुक्त पतित निकाय का उत्पन त्वरण जमा 9.8 मीटर प्रती वर्ग सेकेंड होता है, गुरुत्वा कर्शन के कारण उपर की ओर फेंका गया निकाय का त्वरण 9.8 मीटर प्रती वर्ग सेकेंड होता है, किसी निकाय का चंद्रमा पर भार एक बटे च्छै गुणा होता है, प्रणोध तथा दाब, प्रणोध, किसी वस्तू पर लंबवत लगने वाले बल को प्रणोध कहते हैं, प्रणोध बराबर दाब गुणा ख्यत्रफल, प्रणोध का SI मातरक न्यूटन है, दाब, किसी वस्तू के एकांक ख्यत्रफल पर लंबवत लगने वाले बल को दाब कहते हैं, अगर ख्यत्रफल अधिक है, तो बल कम दाब उत्पन्न करता है, और अगर ख्यत्रफल कम है, तो अधिक दाब उत्पन्न करता है, दाप बराबर बल, बटे, शित्रफल दाप का SI मात्रक न्यूटन प्रतिवर्ग मीटर है दाप का डैनिक जीवन में उप्योग स्कूल के बैक में पट्टियां इसलिए चोड़ी होती है क्यूंकि उसका भार अधिक शित्रफल पर लगता है जिससे उसका दाप कंधों पर कम हो जाता है सुई की नोक काफी पतली होती है ताकि वह बल कपड़े के बहुत कम शित्रफल पर लगे एवं कपड़े सिलने के दोरान छेदने के लिए आवशक दाप पैदा करे जब कोई व्यक्ति चलता है तब जमीन पर पढ़ने वाला दाप उसके खड़े होने से पहले दाप से अधिक होता है क्योंकि जब वो चल रहा होता है तब उसका भार कम शित्रफल पर पढ़ता है एवं इससे दाप पढ़ता है तथा जब वो खड़ा होता है तब शित्रफल अधिक होता है एवं वो कम दाप पैदा करता है उत्पलावक्ता किसी द्रव में वस्तू पर उपर की तरफ लगने वाले बल को उत्पलावन बल कहते हैं किसी द्रव के द्वारा उपर की तरफ लगाए गए बल को भी उत्पलावन बल कहते हैं किसी द्रव के द्वारा किसी वस्तू पर उपर की तरफ बल लगाने की प्रावरित्ती को उत्पलावक्ता कहते हैं। उत्पलावन बल को प्रभावित करने वाले कारक यह द्रव में डूबने वाले ठोस वस्तू के परिमान पर निर्भर करता है। जिस द्रव में वस्तु को डुबोया गया है, यह उस द्रव के घनत्व पर नेभर करता है आर्कमिडीस का सिध्धान्त जब कोई वस्तु किसी द्रव में आंशिक या पूनता डुबोय जाती है, तो उस पर एक उत्पलावन बल कारे करता है जो कि उस वस्तु के द्रव के भार के बराबर होता है इसका उप्योग जल्यानों तथा पंडुब्बी के डिजाइन दुग्दमापी एवं घनत्व मापी बनाने में होता है उत्पलावन बल पराबर वस्तु के द्रव का भार उत्पलावन बल का परिमान डुबोए गई वस्तू द्वारा विस्थापित द्रफ के भार के बराबर होता है आपेक्षिक घनत्व या किसी पदार्थ एवं पानी के घनत्व का अनुपात होता है इसका कोई मात्रक नहीं होता है आपेक्षिक घनत्व बराबर पदार्थ का घनत्व बटे पानी का घनत्व क्या आप चानते हैं? न्यूटन के गृत्वा कर्शन के नियम हमें प्रित्वी का सही द्रविमान पता करने में सहायक है न्यूटन के गृत्वा कर्शन के नियम हमें सूर्य, चन्रमा एवं अन्य ग्रहों का द्रविमान पता करने में सहायक है गृत्वा कर्शन प्रकृती के चार मूल भूत प्रभावों में से एक है प्रतेग्रह प्रत्वी को मिलाकर अपने गुरुत्वी क्षित्र से घिरा रहता है, जो की सभी वस्तूँँँँपर आकर्शन बल लगाता है सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संख्षेप में दोहराएं किनी दो पिंडों के बीच आकर्शन बल उन दोनों के द्रवेमानों के गुणन फल के समानुपाती एवं उनके बीच की दूरी के वर्ग के वितक्रमानुपाती होता है गुर्थवा कर्शन एक शीन यानि कमजोर पल है, जब तक की बहुत द्रवेमान वाले पिंड संबध ना हूँ प्रिथ्वी तल से उचाई पर जाने पर गुर्थविय बल कम होता जाता है किसी वस्तु का भार द्रवेमान एवं गुर्थविय तोरण के गुणन फल के बराबर होता है किसी वस्तु का भार अलग-अलग स्थानों पर भिन्न होता है किसी निकाय का चंद्रमा पर भार उसके प्रिथ्वी पर भार से एक बटे च्छै गुणा होता है जब कोई वस्तू किसी तरल में डुबोई जाती है तो वहा उत्पलावन बल महसूस करती है